हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome back again to Proxy Gyan. मैं आपका एजुकेटर सैयद शाहबाज दिल से स्वागत करता हूं हमारे Proxy Gyan यूट्यूब चैनल पे। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं दोस्तों कि हम लोगों ने EPFO की सीरीज़ को शुरुआत की थी आ, कि हम लोगों ने जो सिलेबस था वो सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट कवर करते आ रहे थे। मैंने जो है इंडियन इकोनॉमी और इंडियन पॉलिटी को सक्सेसफुली कवर कर लिया है। आज मैं जो आपको सब्जेक्ट पढ़ाने वाला हूँ वो बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट होने वाला है और बहुत ही प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है दोस्तों, राइट। तो ये थियरी से ज़्यादा आपको प्रैक्टिकल जब आप करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो आज का जो हमारा सब्जेक्ट रहेगा वो है कंप्यूटर एप्लीकेशंस। जी हाँ, कंप्यूटर एप्लीकेशंस के बारे में हम पढ़ेंगे। मैं यहाँ पे आपको प्रैक्टिकल तो नहीं करवा सकता क्योंकि it's a virtual session, तो आपको हर कोई के पास जो है लैपटॉप होता है, कंप्यूटर होता है, एक बेसिक बेसिक चीज़ें होती हैं जो सबको पता होती हैं, उसी को हम जो है थीरी के पार्ट में पढ़ेंगे, ठीक है, ताकि आपको भी इजीली समझ में आए। और धीरे धीरे जो है सब, सब कुछ आने वाले वीडियोस में हम सारा कंप्यूटर एप्लीकेशन का सिलेबस भी कवर कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। एंड शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एंड जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं उसका नोटिफिकेशन बेल आइकॉन भी ऑन कर लीजिए ताकि जो भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं आपको टाइम टू टाइम उसका अपडेट मिलता रहेगा दोस्तों। ओके, तो let's start without any delay. तो जैसा मैंने कहा कंप्यूटर एप्लीकेशंस के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं दोस्तों। चलिए थोड़ा इंट्रोडक्शन हम देख लेते हैं। इंट्रोडक्शन के बाद टाइप्स देखेंगे, कैरेक्टरिस्टिक्स देखेंगे, राइट, जो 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 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं डिवाइसेस के बारे में, सब कुछ मैं आपको धीरे धीरे कवर करूंगा। तो पहले the term computer is derive from the Latin word, याद रख लीजिए लैटिन वर्ड से इसको डिराइव किया गया है जिसका नाम है कंप्यूट दोस्तों। ओके, और कंप्यूट का मतलब क्या होता है? कैलकुलेटर। तो कंप्यूटर का मतलब क्या होता है दोस्तों? लैटिन वर्ड से डिराइव किया गया है, कंप्यूट है, और it is nothing but calculate इसे कहते हैं। क्या कहते हैं? कैलकुलेट, ठीक है। So a computer is an electronic machine device for performing calculations and controlling operations that can be expressed in either logical form or numerical terms, ठीक है। बेसिकली अगर बात करें तो कंप्यूटर की ईजाद जो इन्वेंशन की गई थी वो सिर्फ कैलकुलेशंस करने के लिए इसको इन्वेंट किया गया था दोस्तों। आज तो कंप्यूटर हम डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट्स के लिए, डिफरेंट डिफरेंट कामों के लिए यूज़ करते हैं, बट मेन जो ऑब्जेक्टिव था कंप्यूटर इन्वेंट करने का, it is for calculations. Okay, इधर लॉजिकल टर्म्स में उसको कैलकुलेट किया जा सकता था या फिर हम जो है न्यूमेरिकल टर्म्स, अभी अभी हम देख रहे हैं one two three four numerical terms में इसको कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। So in simple term computer is electronic device that performs diverse operations. आप देख रहे होंगे आज के ज़माने के जो लैपटॉप्स हैं, जो कंप्यूटर्स हैं, जो एडवांस वर्जन होते हैं, उनका सिर्फ कैलकुलेशन करना ही काम नहीं होता है, उसके अलावा भी बहुत सारे ऑपरेशंस होते हैं। आप जो है एडिटिंग कर सकते हैं, राइट, रिकॉर्डिंग कर सकते हैं जैसा मैं कर रहा हूँ, पढ़ा सकते हैं बच्चों को, राइट, पीपीटीज़ बना सकते हैं, तरह तरह के लोगोस डिज़ाइन कर सकते हैं, साइमल्टेनियसली आप कर सकते हैं दोस्तों। ओके, ऐसा नहीं कि सिर्फ आप एक काम कर रहे हैं उसको रोक के अब दूसरा काम कर सकते हैं, नहीं। अगर आप कोई मूवी डाउनलोड कर रहे हैं तो बैक एंड में आप उसको रख दीजिए और फ्रंट एंड में आप जो है लेक्चर रिकॉर्ड कर सकते हैं, राइट। तो इसी तरह डिफरेंट डिफरेंट काम कर सकते हैं, diverse operation with the help of instructions. जो भी आप इंस्ट्रक्शंस देंगे उसके डिज़ायर रिजल्ट्स आपको निकाल के देगा दोस्तों, ठीक है। चलिए, so what is the characteristics of computer, ये जान लेना बहुत ही ज़रूरी है। एक चीज़ को, एक डिवाइस को अगर आप कंप्यूटर कहना चाहते हैं तो उसके थोड़े बहुत कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, ठीक है। अगर किसी चीज़ को आप डिफाइन करना चाहते हैं तो उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के हिसाब से ही आप उसको डिफाइन कर सकते हैं। तो पहला इसका जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो स्पीड है दोस्तों, ठीक है। दूसरा है इसका स्टोरेज, तीसरा accuracy, fourth one versatility and fifth is automation and sixth is reliability. तो ये छः ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट है। तो वन बाय वन हम देखेंगे। देखिए आज के अगर आप ज़माने की बात करें तो स्पीड ऑफ कंप्यूटर जो बहुत ही बढ़ चुकी है दोस्तों when compare to the previous one. Today's computer according to their class can perform up to four M I P S. M I P S क्या होता है? Million, million of instruction per second दोस्तों, यहाँ देख लीजिए। So million of instruction per second, okay, to hundred M P P S तक, फोर पॉइंट एम I P S से लेके हंड्रेड एम I P S तक ये आज के कंप्यूटर्स परफॉर्म करते हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है आज के जो स्पीड देख रहे हैं आप। तो नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक जो बताया था मैंने वो है स्टोरेज। स्टोरेज की बात करें, यहाँ पे तो कोई लिमिट ही नहीं है। अभी तो टेराबाइट्स, गीगा गीगाबाइट था पहले, अभी तो टेराबाइट्स भी पार हो चुके हैं हम लोग, पेटाबाइट्स तक चल चुके हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो बेसिक स्टोरेज शुरुआत होती है के बी से, उसके बाद एम बी हो गया, राइट, उसके बाद जी बी हो गया, उसका टेराबाइट्स आता है, राइट, इसी तरह के बल्ला के होते हैं, सो ऑन जाता है, जेटाबाइट तक आपको जाता है यहाँ पे मेमोरीज। सो इसमें आपको मेमोरी, प्राइमरी मेमोरी होती है और सेकेंडरी मेमोरी होती है दोस्तों। क्या होती है? एक आपको प्राइमरी मेमोरी होती है, ठीक है, और दूसरा सेकेंडरी मेमोरी होती है। आगे मैं आपको मेमोरी का जब चैप्टर आएगा ना उसमें मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, बस एक छोटा सा ग्लांस रख लीजिए आप, ठीक है, स्टोरेज के हिसाब से, राइट। उसके बाद कई तरह के एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइसेस की बात करें, जैसे हार्ड डिस्क हो गया, ओके, ये सारे एक्सटर्नल स्टोरेज हैं, या फिर फ्लॉपी डिस्क हो गया, राइट। तो ये सब कुछ हम डिटेल में पढ़ेंगे, डोंट वरी। बस मैं आपको स्टोरेज आ रहा है तो सारे कुछ एग्जाम्पल देके समझा रहा हूँ। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स मैंने बताया था एक्यूरेसी दोस्तों, कि, कि कंप्यूटर कितना एफिशिएंसी की तरह ये काम कर रहा है। बिकॉज सो जो भी हम लोग जो है वेदर प्रिडिक्शंस ले लीजिए या फिर कोई साइंटिफिक रिसर्च करना है, उसके लिए जो रिजल्ट्स हमको मिलते हैं ना वो बहुत ही एक्यूरेटली होते हैं। तो एक्यूरेसी होना भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है कंप्यूटर के लिए। उसके बाद आता है versatility. Versatility is nothing but suppose मान लीजिए कि ये एक टाइम पे वो कितने टास्क को परफॉर्म कर सकता है, that is known as versatility. Okay, so how many task capable of performing multiple task, capable of performing multiple task हो गया, ठीक।
राइट। सो इसे हम क्या कहते हैं, वर्सेटैलिटी कहते हैं। वही अगर बात करें ऑटोमेशन का भी मैं कैरेक्टरिस्टिक्स आपको बताया था। सो ऑटोमेशन क्या होता है? So automation is nothing but automatic in operations दोस्तों। ओके, जब आप इसको इंस्ट्रक्शंस दे देंगे, भाई मुझे देखो ये प्रोग्राम का इस तरह का कोडिंग चाहिए, तो आप इंस्ट्रक्शंस दे देंगे तो ऑटोमेटिकली उसका डिजायर रिजल्ट्स आपको निकाल के दे देता है ऑटोमेटिक। ओके, इसमें जो है ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं होता, इसे हम क्या कहते हैं, automation. And last but not the least मैंने बताया था आपको रिलायबिलिटी दोस्तों। रिलायबिलिटी इज नथिंग बट क्या है, हमको एक्यूरेट और करेक्ट इन्फॉर्मेशन हमको चाहिए, राइट। एंड जो भी हम पैरामीटर्स को चेंज करेंगे, जो भी हम यू नो चेंजेस करेंगे, तो उसके हिसाब से उसका आंसर दे, हम उसका रिजल्ट दें, उसको हम क्या कहते हैं, रिलायबिलिटी। मतलब ऐसा समझ लीजिए, देखिए भाई मैं इस बंदे पे रिलायबल हूँ, मतलब क्या है कि हम इस पर भरोसा कर सकते हैं। कंप्यूटर जो भी रिजल्ट हमको दे इट्स ए करेक्ट ओनली, याद रख लीजिए। तो रिलायबिलिटी का मतलब वो होता है। ओके, समझ में आ गया आपको बेसिक चीज़ें जो मैंने बताई हैं कि क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए, स्पीड होना चाहिए, स्टोरेज होना चाहिए, right, and it must have a accuracy, okay, versatility, automation and reliability. ये जो है छह ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो हर कंप्यूटर को होने ही चाहिए दोस्तों। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर्स, किस तरह का एक कंप्यूटर का डेवलपमेंट शुरू हुआ है। याद रख लीजिए generations of computer is different, आगे मैं वो भी आपको पढ़ाऊंगा, जन फर्स्ट जनरेशन, सेकंड जनरेशन, जो बहुत बार आपने सुना होगा। तो जनरेशन अलग होता है और हिस्ट्री अलग होती है, दोनों को मिक्स मत कीजिएगा। तो पहले जो हिस्ट्री थी कंप्यूटर्स की वो शुरुआत हुई थी अबैकस के दोस्तों, ठीक है। उसके बाद पास्कल्स कैलकुलेटर लेके आया, उसके बाद एबीसी कंप्यूटर को डेवलप किया गया, उसका द मोस्ट फेमस वन जो डेवलप हुआ था वो electronic numerical integrator and calculator को डेवलप किया गया। उसका लेटेस्ट वर्जन है यूनिवैक, यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर, जो आज के ज़माने में यूज़ किया जाता है, राइट। चलिए वन बाय वन मैं आपको इसके बारे में समझा देता हूँ। Okay, abacus is nothing but जो है काउंटिंग डिवाइस होता है, आपने देखा होगा, इनफैक्ट आज भी बच्चों को पढ़ाते हैं, एक रेक्टेंगुलर वुडन बॉक्स होता है दोस्तों इस तरह के। ओके, वहाँ पे इस तरह से आपको देख रहे होंगे बच्चों को टीच किया जाता है, राइट। स्लाइड करते हैं आप, स्लाइडिंग की मदद से आप कैलकुलेशन कर सकते हैं दोस्तों। पास्कल कैलकुलेटर की बात करें, देखिए नाम से ही पता चल रहा है, पास्कल जो है ब्लेज पास्कल एक फ्रेंच मैथमेटिशियन थे दोस्तों। उन्होंने जो है एक मशीन को इन्वेंट किया था based on gear wheels. Okay, किस पे? गियर व्हील्स पे। तो वहाँ पे एक्चुअली ये इनकी थोड़ी बहुत हिस्ट्री में मैं आपको बता देता हूँ क्यों उनको ये ज़रूरत पड़ी कि इस तरह का कैलकुलेटर को इन्वेंट करे। इनके जो पिताजी थे वो टैक्स कैलकुलेटर थे दोस्तों। तो हमेशा जब वो शाम पे घर लौट के आते थे तो वो उनके पिताजी को देखा करते थे कि बहुत सारे कैलकुलेशंस करते थे, उसमें कई तरह के मिस्टेक्स हुआ करते थे, तो उनकी वजह से जो है उनके बॉस से उनको बहुत डांट पड़ रही थी। तो इसीलिए पास्कल जी ने क्या किया, बेस्ड ऑन गियर व्हील जो होता है ना, उन्होंने उसकी मदद से कैलकुलेटर को इन्वेंट कर दिया दोस्तों। बाइस्किल की जो चेन होती है ना, उससे यूज़ करके कैलकुलेटर को डेवलप करें। He use similar gear wheels with ten teeth for each digit position. Okay, तो उस तरह से डेवलप किया एंड धीरे धीरे जो है डायल्स शुरू होने लगे and he also use some suitable dialing system to operate the gear wheels. और वहाँ के उस टाइम के जो लोग हैं उनको ईजी दिखा कैलकुलेशंस के लिए, तो उन्होंने इसी तरह को डेवलप कर दिया और उन्हीं का नाम रख दिया पास्कल कैलकुलेटर। ओके, उसका जो मोस्ट फेमस आया था इनियाक, ओके 1947 में, याद रख लीजिए। सो इनियाक जो है वो 1947 में जब हमारे देश को आज़ादी मिली थी उस टाइम पे जो है हमारे एक साइंटिस्ट है, इनका नाम था जॉन मौकली, ओके जॉन मैकली और इकाट इनका नाम है, इकाट, दोनों ने मिलकर क्या किया, इस चीज़ को इन्वेंट किया दोस्तों, right. So ENIAC, in this the computer each time a program was change and writing had to be completely rearrange दोस्तों। और इसका जो वजन था ना वो थर्टी टन्स था, वाह थर्टी टन्स था, ओके। और इसमें अट्ठारह हज़ार वैक्यूम ट्यूब्स लगाए जाते थे, तो समझिए कि कितना बड़ा कंप्यूटर हो गया है, more than a big hall. एक कंप्यूटर आप एक हॉल में रखना पड़ता है। आज तो कंप्यूटर पॉकेट में आ चुके हैं, राइट, इतने स्लिम लैपटॉप्स हो चुके हैं कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि, कि ये बैग में लैपटॉप रखा है या नहीं। मेरा दोस्त एक था, जो हम कोलीग्स थे जब हम काम कर रहे थे, उसके पास बहुत ही स्लिम लैपटॉप था दोस्तों, आई थिंक लेनोवो का था कुछ हो। जब वो मेरे बैग में रखता था ना तो मुझे ऐसा फील ही नहीं होता था कि उसके मेरे बैग में कोई लैपटॉप रखा है, उतना स्लिम, उतना लाइट वेट। मगर 1947 की बात करें, 30 टन का कंप्यूटर, 18,000 वैक्यूम ट्यूब्स, सोचिए कितना बड़ा होगा एंड <coughs> कितनी बड़ी रूम ले रहा होगा, राइट। उसका धीरे धीरे उसका साइज़ भी रिड्यूस किया गया, राइट। ईनियाक जाके यूनियाक बन गया, यूनिवैक बन चुका है, ओके। यहाँ पे जो है फर्स्ट कंप्यूटर है जो बिजनेस एप्लीकेशंस के लिए इसको इस्तेमाल किया गया था दोस्तों, ओके। बिजनेस एप्लीकेशंस के लिए पहली बार इस कंप्यूटर को इस्तेमाल किया गया था, उसका नाम है यूनिवैक, ओके। चलिए हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर्स हो गया। सो एक computer system is nothing but it's a various components. एक कंप्यूटर सिस्टम में क्या होता है, बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे कि डेस्क मॉनिटर हो गया, ओके, कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, राइट, मेन चीज़ तो हमें भूल ही गए, सीपीयू हो गया। तो सारी चीज़ों को मिलाकर जो है it perform system function as input, processing, output, storage, control. ये जो मैंने बताया ना आउटपुट, ये मॉनिटर, ये जो you know mouse, ये सब इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस हैं। और कंप्यूटर सिस्टम को जो है दो तरह का में डिवाइड किया गया है, एक हार्डवेयर सिस्टम हो गया, ओके, और दूसरा है सॉफ्टवेयर। क्लियर, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर में इसको डिवाइड किया गया है। सो हार्डवेयर जैसे कि नाम से ही आपको पता चल रहा होगा, फिजिकल कंपोनेंट्स दोस्तों, ओके। तो जितने भी फिजिकल कंपोनेंट्स हैं उसको हम क्या कहते हैं, हार्डवेयर कंपोनेंट। जैसे मैंने अभी एग्जांपल दिया आपको, कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, प्रिंटर हो गया, राइट, मॉनिटर हो गया, सारे क्या है, हार्डवेयर कंपोनेंट्स। वही सॉफ्टवेयर की बात करें जो इंटरनल ऑपरेशंस को परफॉर्म करते हैं, जैसे कि एडिशंस हो गए, सब्ट्रैक्शंस हो गए, राइट। या बेसिक चीज़ मैं आपको बताऊं, ओएस सिस्टम हो गया कि ओएस जो विंडोज़ का ऑपरेटिंग सिस्टम होता है ना, विंडोज़ जो हम कहते हैं, या फिर मैक जो हम कहते हैं, राइट, ये तरह क्या होते हैं, ये सॉफ्टवेयर्स होते हैं दोस्तों, जो इंस्ट्रक्शंस देते हैं किसी को किसी काम करने को, राइट। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अभी आता है main important topic, generation of computers. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फर्स्ट जनरेशन जो 1940 से लेकर 1956 तक हुआ था, वैक्यूम ट्यूब्स उसमें यूज़ किए थे। सेकंड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर 1956 टू 1963, ट्रांसिस्टर्स इसमें यूज़ किया गया था। मैं डिटेल में आपको पढ़ाऊंगा इसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में भी। थर्ड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर जो है 1964 से लेकर अर्ली 1976 तक, इसमें क्या यूज़ किया गया था, आईसी चिप्स यूज़ किए गए थे दोस्तों, इंटीग्रेटेड सर्किट्स। उसके बाद आता है फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर्स जो अर्ली 1970 से लेकर आज तक जो चल रहे आ रहे हैं, जो माइक्रो प्रोसेसर जो आपने देख रहा होगा, right. And fifth generation computer जो है प्रेजेंट एंड बियॉन्ड, जो Artificial Intelligence पे ये काम कर रहे हैं, ठीक है। चलिए वन बाय वन मैं सब के बारे में आपको बताता हूँ, इसकी हिस्ट्री के बारे में, क्या इन्होंने यूज़ किया, किस तरह के इसके एग्जाम्पल हैं, सब कुछ हम डिटेल में पढ़ते हैं। ओके, चलिए यहाँ पे ही एक्सप्लेन कर देता हूँ क्योंकि आई थिंक एक स्लाइड में आपको यहाँ पे लीव करना था, नो इश्यूज। तो पहला है हमारा फर्स्ट जनरेशन दोस्तों। देखिए फर्स्ट जनरेशन में जो है, जैसा मैंने कहा, वैक्यूम ट्यूब्स इसमें यूज़ किए गए हैं, राइट। तो यहाँ पे आपको vacuum tubes for circuitry and magnetic drums use किया जाता था दोस्तों। ओके, मेमोरी के लिए यहाँ पे क्या यूज़ करते थे लोग, अभी तो हम लोग चिप्स यूज़ करते हैं या हार्ड डिस्क यूज़ करते हैं, उस ज़माने में वो लोग मेमोरी के लिए मैग्नेटिक ड्रम्स को यूज़ करते थे। बहुत बड़े बड़े ड्रम्स होते थे उस टाइम पे, राइट, जो कि metal cylindrical and they they will coated with iron oxide से कोट करके उनको रखा जाता था। और पहले जनरेशन के जो कंप्यूटर्स हैं वो कम्प्लीटली बाइनरी लैंग्वेज जो ज़ीरो एंड वन है ना, उस पर ही डिपेंड होते थे दोस्तों, to perform the various operations, right. So each machine was fed with different binary codes, hence were difficult to program. यहाँ पे एग्जांपल्स आपने, जैसे मैंने कहा अभी मैंने इसका फुल फॉर्म भी मैंने आपको बताया, इनियाक हो गया, ओके, या फिर एडवैक भी एक था एग्जाम्पल, एडवैक या यूनिवैक, ये सारे जो है फर्स्ट जनरेशन के एग्जाम्पल हैं। तो अभी आता है हमारा सेकंड जनरेशन दोस्तों। सेकंड जनरेशन में थोड़ा डेवलपमेंट किया गया क्योंकि यहाँ पे हम लोगों को ट्रांसिस्टर्स देखने को मिले। ओके, सेकंड जनरेशन में हमको क्या देखने को मिले, ट्रांसिस्टर्स। ओके, ये वैक्यूम ट्यूब्स को रिप्लेस कर दिया गया दोस्तों, ट्रांसिस्टर्स देखने को मिले। और लॉट ऑफ जो सेमीकंडक्टर्स हमको उस टाइम पे बहुत ही डेवलपमेंट चल रहा था, तो उसी के मदद से हम लोग 1946 में विलियम शॉकली और उनके थोड़े कोलीग्स ने ट्रांसिस्टर्स को इन्वेंट किया था दोस्तों, राइट, जो बहुत ही स्मॉल इन साइज होते हैं and they also save power due to the options of heating and cooling, क्योंकि वैक्यूम ट्यूब्स को जो है कूल भी करना पड़ता था बिकॉज वो बहुत ही हीट हो जाते थे अगर थोड़ा भी अगर हम चला लें, बट ट्रांसिस्टर्स के में वो प्रॉब्लम नहीं थी।
They don't need any heating और कूलिंग। इसके कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो this machines were based on transistors technology. Okay, और यहाँ पे असेंबली लैंग्वेज पहली बार यूज़ की गई थी दोस्तों। क्या यूज़ की गई थी? असेंबली लैंग्वेज को पहली बार इस्तेमाल किया गया था। And second generation computer still required air conditioning, तो उनको ज़रूरत पड़ती थी बिकॉज कितना भी वो रिड्यूस कर ले heat, they will generate a heat, right, not like today's computer. Third generation की बात करें तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया, आईसी चिप्स को इस्तेमाल किया दोस्तों, इंटीग्रेटेड चिप्स को, राइट। तो ये क्या करते थे, they were physically separate और डिस्क्रीट एंड स्लोली साइंटिस्ट जो है क्या कि इंटीग्रेट करना शुरू कर दिए सारे कंपोनेंट्स को एक जगह, क्योंकि पहले क्या होता था सारे कंपोनेंट्स अलग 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 फिट किए जाते थे, अलग अलग, बट धीरे धीरे जैसे जैसे टेक्नोलॉजी डेवलप करती गई तो साइंटिस्ट ने एक मदरबोर्ड डेवलप करना शुरू कर दिया, उसमें सारे कंपोनेंट्स फिट करते गए दोस्तों, ठीक है। इसमें जिसमें सर्क्यूट्स एक फॉर्म किया गया था, इंटीग्रेटेड सर्क्यूट्स हम जिसे बोलते हैं, ठीक है। And computer using such components को हम क्या कहते हैं, थर्ड जनरेशन कंप्यूटर जिसे कहते हैं। uh, आपने इंटेल का नाम तो सुना होगा ना, इंटेल। तो इंटेल four thousand and four, four double zero four ये है, क्या है ये, इट्स ए जो पहला आईसी चिप में डेवलप किया हुआ मदरबोर्ड है दोस्तों। इसके कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें, this computers were based on integrated circuit technology, extensive use of high level language इसमें इस्तेमाल किया गया था, बहुत ही हाई लेवल लैंग्वेज इसमें इस्तेमाल किया गया था, and commercial production become easier and cheaper. Okay, so fourth generation की बात करें, so more and more circuits are packed in micro processors. यहाँ पे क्या हुआ था, हम लोगों ने माइक्रो प्रोसेसर्स यूज़ करना शुरुआत की है। Okay, micro processors and this are very large scale integration technology है दोस्तों, राइट। बहुत सारे ऐसे इंटेल कॉरपोरेशन वाले चिप्स को डेवलप किए थे जिसका नाम था एट ज़ीरो एट ज़ीरो, राइट। उसके बाद एट ज़ीरो एट सिक्स हो गया दोस्तों, लाइक ये सारे एग्जाम्पल्स eight zero two eight six. तो ये चिप्स है माइक्रो प्रोसेसर के जो डेवलप किए गए थे, राइट। इसके कंप्यूटर्स बहुत ही स्मॉल थे अगर कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें, और यहाँ पे जो है आपको बहुत ही कम या फिर negligible amount of heat generate हुआ करती थी, right. And G U I and pointing devices को यूज़ किया करते थे, और इंटरकनेक्शन ऑफ कंप्यूटर्स को भी इन्होंने इस्तेमाल किया है। और last but not the least, fifth generation computer की बात करें तो दे हैव यूज्ड, क्या यूज़ कर रहे थे? Artificial intelligence. मैं थोड़ा यहाँ पे इसको इरेज कर देता हूँ। आई होप कि आपको समझ में आया होगा जो भी हमने कैरेक्टरिस्टिक्स बता रहा हूँ मैं, मेरे साथ फॉलो कीजिएगा, या आपको कोई भी डाउट है तो आई रिक्वेस्ट टू कि लेक्चर को जो है दोबारा फिर वापस लेके जाइए एंड दोबारा सुनिए ताकि आपको डाउट क्लैरिफाई हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए अगर फिफ्थ जनरेशन की बात करें तो हम लोगों ने क्या यूज़ किया था उसमें, Artificial Intelligence को यूज़ किया था दोस्तों, ठीक है। सो Artificial Intelligence जैसे कि अभी आप देख रहे हैं बहुत सारे, it operates by measuring, it requires physical log, okay, it function on continuously varying quantities, the accuracy भी बहुत ही ज़्यादा है दोस्तों, ओके, द एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा होती है उनकी, and the speed is also very high, याद रख लीजिए। और इनके पास जो है आ, क्या होती है, बहुत ही लार्ज मेमोरीज भी होती हैं। क्या होती है, लार्ज मेमोरीज होती हैं, स्पीड जो है वेरी हाई होती है दोस्तों इनकी, और एक्यूरेसी बहुत ही ज़्यादा होती है इनकी, बहुत ही हाई एक्यूरेसी होती है, बहुत ही हाई एक्यूरेसी का भी होता है। So this is about the generation of computers. So यहाँ पे मैं मेरा पहला लेक्चर स्टॉप करना चाहता हूँ, क्योंकि सारा कुछ अगर एक बार हम माइंड में डाल देंगे तो आप भी जो है कंफ्यूज हो जाएंगे दोस्तों, राइट। तो हमने इंट्रोडक्शन ऑफ कंप्यूटर को पढ़ा, टाइप्स ऑफ कंप्यूटर जो होते हैं, हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर मैंने पढ़ाया आपको, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर क्या होता है उसके बारे में हमने पढ़ा, और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो ज़्यादातर क्वेश्चन यहीं से पूछते हैं, जनरेशन्स ऑफ कंप्यूटर, उसको भी मैंने पढ़ा दिया, कौन से कौन से जनरेशन में क्या क्या यूज़ किया गया वो भी हम लोगों ने देख लिया है यहाँ पे। एंड uh, उसके बाद जो डेट्स हैं वो याद रख लीजिए, वो आपको अच्छे से अच्छा क्वेश्चंस बना सकते हैं उस पर से। तो चलिए मिलता हूँ मैं आपको अगले लेक्चर में कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। Take care, stay safe, stay happy, thank you so much.